बहुत शुक्रिया Manoj Sinha साहब, jammu kashmir के उपराज्यपाल, जो हमारे साथ खास मेहमान यहाँ पर मौजूद हैं इस हॉल में। और मैं जी मीडिया की तरफ से, जी सलाम की तरफ से आप सबका इस्तकबाल करता हूँ। हमने इस कार्यक्रम का नाम दिया है Manoj Sinha साहब, naya savera. और जो शुरुआत jammu kashmir में हुई है बदलाव की, जो जनता की उम्मीदें थी, आप एक राजनेता हैं, आपका जो बैकग्राउंड है वो एक तरह से कहें कि टेक्नोक्रेट का है। मैं आपसे जानना चाहता हूं कि ये जो आठ महीने का आपका सफ़र, जो बदलाव की बयार लाने की जो मंशा थी केंद्र की, आप कैसे देखते हैं इस पूरे सफ़र को?
मैं, मैं मानता हूं कि मूल्यांकन इसका यहाँ के लोग करेंगे और वही मूल्यांकन सही होगा। मैंने कोशिश प्रारंभ की है, परिणाम जब दिखेंगे तो मुझे लगता है सही मूल्यांकन हो पाएगा। वैसे एक बात मैं कहना चाहता हूं कि यहाँ टैलेंट बहुत है और करने की गुंजाइश बहुत है। देखते हैं आगे होता है क्या।
लेकिन इन दिनों में जो आपने पिछले आठ महीनों में जो कदम उठाए हैं, उनमें से आप क्या प्रमुख तौर पर गिनाना चाहेंगे? खासतौर पे उद्योगों की बात करूं, आप डीडीसी इलेक्शन की अगर बात करें या युवाओं में रोजगार की जो बात करें, तो इनमें से कौन सी प्राथमिकताएं आपकी रही हैं जिनको जनता के बीच आप ले जा पाएं?
मुझे लगता है कि सबसे बड़ी दिक्कत जो मुझे समझ में आ रही थी वो आम आदमी के लिए प्लेटफार्म नहीं था। वो अपनी बात कहाँ कहे, ये सामान्य रूप से सबसे बड़ी कठिनाई थी। और मुझे लगता है कि थोड़ी कोशिश की गई है, जितने हमारे डीसीज हैं, एसपीज हैं या डिपकॉम और आईजी हैं, तो ये लोगों से मिलें, उनकी बात सुनें और उनकी समस्याओं का समाधान करें, ये कोशिश प्रारंभ हुई है। दूसरा, एक जन अभियान इक्कीस दिन का चलाया था। भारत सरकार की जो सोशल सिक्योरिटी की चौवन स्कीम्स हैं उनका सेचुरेशन पूरी तरह से हो जाए, ये कोशिश की गई थी। और जब मैंने कार्यभार ग्रहण किया था तो उस समय कई चुनौतियां थीं, डोमिसाइल, कास्ट सर्टिफिकेट, स्कॉलरशिप, प्रधानमंत्री आवास योजना, और आज मैं मुझे संतोष है कि उसमें काफ़ी हद तक सफलता मिली है। एक ब्लॉक दिवस का कार्यक्रम यहाँ प्रारंभ कराया है हर वेडनेसडे को, जिसमें हम कोशिश कर रहे हैं कि जो रोज़मर्रा की सामान्य आदमी की दिक्कतें हैं उनका समाधान हो जाए।
नया काम है, मुझे लगता है कि उसको स्थायित्व ग्रहण करने में थोड़ा समय लगेगा, लेकिन मैं ये कह सकता हूँ कि काफ़ी हद तक वो चैनलाइज हो गया है। तो मोटे तौर पर जनता की सुनवाई के लिए एक प्लेटफार्म अब उपलब्ध हो गया है। लोकतंत्र हमारी, मैं कहूँ कि नसों में है, परंपरा में है। पंचायतें हैं, बीडीसी के चेयरमैन थे। यहाँ पंचायती राज व्यवस्था द्विस्तरीय थी, टू टीयर सिस्टम था। जब पंचायती राज व्यवस्था देश में लागू हुई तो सामान्य रूप से jammu kashmir को छोड़ करके बाकी राज्यों में थ्री टीयर सिस्टम लागू हुआ, त्रिस्तरीय पंचायती व्यवस्था। तो इस बार हम सबने कोशिश की है कि यहाँ भी वो व्यवस्था लागू हो और डीडीसी के चुनाव हुए, लोग शांतिपूर्ण ढंग से उत्साहपूर्वक लोगों ने मतदान किया, सभी राजनीतिक दलों ने, यहाँ के सामान्य नागरिकों ने। और अगर वो तस्वीर आप देखेंगे तो 105 साल के बुजुर्ग ने भी जाकर के मतदान किया है, वृद्ध महिलाओं ने मतदान किया है और युवाओं में बड़ा उत्साह था। तो चुनाव के बाद एक कोशिश हम कर रहे हैं कि पंचायती राज व्यवस्था जो इंस्टीट्यूशन है ये पूरी तरह से मजबूत हो। ये सच है कि jammu kashmir को समझने के लिए अगर एक बात मैं कहूँ तो शायद ज़्यादा सबको क्लैरिटी होगी। अगर बजट के हिसाब से देखें तो बाकी राज्यों की तुलना में यहाँ का बजट बहुत ज़्यादा है। पिछले साल एक लाख करोड़ रुपए का था, इस बार अभी देश की संसद ने जो बजट पारित किया है वो एक लाख आठ हजार छः सौ इकसठ करोड़ का है। उसके पहले के साल में नब्बे करोड़ का था। पॉपुलेशन अगर देखें जे एंड के की तो एक करोड़ पैंतीस लाख या तीस लाख। अब मैं उन राज्यों की बात नहीं करूंगा जो देश में विकसित राज्य माने जाते हैं, मैं उनकी बात करूंगा जो देश के पिछड़े राज्य कहे जाते हैं। जैसे बिहार, बिहार की आबादी ग्यारह करोड़ से ज़्यादा, पिछले साल का बजट दो लाख करोड़ रुपए। उत्तर प्रदेश आबादी पच्चीस करोड़ से ज़्यादा, पिछले साल का बजट पाँच लाख करोड़ रुपए। तो अगर आप मोटे तौर पर तुलनात्मक दृष्टि से देखेंगे तो उत्तर प्रदेश, बिहार, नॉर्थ ईस्ट या बाकी राज्यों की तुलना में यहाँ ये दो तीन साल में नहीं, पहले से भी छः गुना सात गुना बजट का एलोकेशन रहा है। कठिनाई तब पैदा होती है जब नौ सौ सतहत्तर गांव हैं जो अभी सड़क से नहीं जुड़े हैं। कठिनाई तब पैदा होती है जब लोग आते हैं और कहते हैं कि साहब हमें पीने का पानी नहीं मिल रहा है। कठिनाई तब होती है जब लोग आके कहते हैं कि मेरे गांव में बिजली नहीं है। ये जो मूलभूत नागरिक सुविधाएं एक सभ्य समाज को जीने के लिए जो न्यूनतम सुविधाएं चाहिए, मुझे लगता है वो jammu kashmir में किन्हीं कारणों से नहीं हो पाया। मैं उन कारणों में नहीं जाना चाहता हूँ। मैं कोशिश कर रहा हूँ कि ये जो न्यूनतम सुविधाएं आने वाले दो ढाई वर्ष में हर गांव तक सड़क, बिजली, पानी, ये सभ्य समाज की न्यूनतम आवश्यकता है, ये पहुंच जाए। और इसलिए अगर इस बार आप देखेंगे तो छह हजार करोड़ से ज़्यादा हमने केवल पानी के लिए रखा है। अब ट्रांसमिशन और डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क, एक दिन मैं गया था गुलमर्ग में, वो विंटर स्पोर्ट्स इनाग्रेट करने। तो ऐसे ही कार्यक्रम था, तो मैंने कहा कि घाटी में पहली बार बर्फ और बिजली एक साथ लोगों ने देखी है और लोगों ने उसे बहुत पसंद किया। गर्मी में जम्मू में बिजली की हालत जो होती है, जो लोग मुझे मिलते हैं कहते साहब हाय तौबा मच जाती है। अब जो मेन ट्रांसमिशन लाइन बनाई भारत सरकार ने, आज से 14 साल पहले सैंक्शन हुई थी, उसमें ये प्रोविजन था कि पुंछ या रजौरी में 400 केवीए का सब स्टेशन बनेगा, लेकिन अभी तक नहीं बन पाया। यहाँ एक सब स्टेशन है हमारा ग्लेडनी, भारत हेवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड ने वहाँ ट्रांसफार्मर लगाए। अब उस जमाने में ट्रांसपोर्टर ट्रांसपोर्टेशन की दिक्कत थी, तो छोटी कैपेसिटी के 3 ट्रांसफार्मर क्लब करके लगाए गए। आज 70% कैपेसिटी पर चलता है और उसका जो बैकअप है हमारे पास, अगर उसमें कोई तकनीकी दिक्कत हुई, अगर हम रिप्लेस करेंगे तो 50% कैपेसिटी पर चलेगा। वो हम बदलने की कोशिश कर रहे हैं। ये कोशिश कर रहे हैं कि तत्काल इस बार जम्मू के लोग महसूस करें कि गर्मी में थोड़ी राहत हुई है, तो एक प्लान बना है शॉर्ट टर्म, मीडियम टर्म। एक तो इमीडिएट टर्म में कहूँगा कि महीने दो महीने में क्या बदलाव हो सकता है। शॉर्ट टर्म मैंने 6 महीने में क्या हो सकता है, 1 साल में क्या हो सकता है, और 2 साल में आश्वस्त करना चाहता हूँ कि 24 आवर्स बिजली, क्वालिटी पावर 24/7 हम यहाँ के लोगों को, jammu kashmir के लोगों को दे सकेंगे। इस व्यवस्था में हम लगे हैं। लेकिन अब यहाँ के लोगों की जो आकांक्षा है, अब स्मार्ट सिटी देश भर में लोग देख रहे हैं, स्मार्ट ट्रांसपोर्टेशन देख रहे हैं, यहाँ के लोग भी देश दुनिया में जा रहे हैं और मुझे लगता है कहीं से ज़्यादा जाते हैं, तो उनके मन में भी ये बलवती इच्छा है कि यहाँ भी होना चाहिए। तो मेट्रो बने यहाँ और 3 साल में बना के जम्मू में 23 किलोमीटर और श्रीनगर में 25 किलोमीटर, ये 3 साल में 23 दिसंबर में बना करके देवेंद्र राणा जी को उस पर चढ़ा करके मैं भेजने का काम करूंगा, ये मैं सार्वजनिक रूप से कह रहा हूँ। श्रीनगर में मीर साहब को पहली सवारी के रूप में बैठाऊंगा। तो ये आवश्यक है। अब मैंने जिस तरह का टैलेंट है, मैं ख़ास तौर से टेक्नोलॉजी की अगर मैं बात करूं, चाहे वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस हो, रोबोटिक्स हो, थ्री डी प्रिंटिंग हो, एक से एक नौजवान हमें मिलते हैं, बताते हैं साहब ब्लॉकचेन हो, वो जिस तरह की बात करते हैं, मुझे लगता है कि शायद इस तरह के लोग हमारे इलाके में नहीं। लेकिन ना आईटी पार्क है, ना आईटी टावर है, तो आईटी टावर का काम दे दिया है, 18 महीने में तय था, उसमें 2 महीने बीत गए, 16 महीने में जम्मू श्रीनगर दोनों आईटी टावर बन जाएंगे। अब यहाँ डाटा सेंटर कोई भी नहीं है। अब आज के युग में डेटा सेंटर न हो, वो स्टेट या वो यूटी कहाँ जाएगा। मैं समझता हूँ ये जो मूलभूत बातें हैं इन पर हम फोकस कर रहे हैं। और एक बात, चूंकि सब लोग हैं, राजनीतिक क्षेत्र के लोग हैं, तो ये मैं कहना चाहता हूँ कि पंचायती व्यवस्था को मजबूत करना, क्योंकि वही लोकतंत्र की नींव है। ये इसके लिए हम कटिबद्ध हैं। पिछले साल बैक टू विलेज के कार्यक्रम में मोटे तौर पर मैंने जो हिसाब लगाया था, शायद बयालीस सौ नब्बे पंचायतें हैं यहाँ, इक्का दुक्का पंचायतें थीं जिनके पास 50 लाख से मैंने 40-42 लाख रुपया था। कोई ऐसी पंचायत नहीं थी जिसके पास 50 लाख से रुपया ज़्यादा नहीं था। आज मैं कह सकता हूं कि कोई पंचायत नहीं होगी जिसके पास एक करोड़ रुपया नहीं होगा काम करने के लिए, इतना फंड हम उनको दे रहे हैं। डीडीसी जो चुनाव अभी हुआ है, हर जिले को 10 करोड़ दे रहे हैं, बीडीसी चेयरमैन और बीडीसी के लोगों को पैसा दे रहे हैं ताकि वो ग्रास रूट पर अब लोगों की ज़रूरतों के हिसाब से काम कर सकें। जिस बात का आपने जिक्र किया रोजगार का, ये सही है कि प्राइवेट सेक्टर के इन्वेस्टमेंट न होने से सरकारी नौकरियों पर ही यहाँ के लोग आश्रित रहे हैं और सामान्य रूप से 4 लाख से ज़्यादा सरकारी मुलाजिम हैं इस स्टेट में और बिहार में 3,10,000 है। पचासी हज़ार के आसपास डेली वेजर्स हैं। कोई 2000 पर काम करता है, कोई 3000 पर, कोई 4000 पर। रैना साहब आते हैं तो मेरी गर्दन पकड़ लेते हैं कि साहब जल्दी परमानेंट कर दीजिए, नहीं तो बड़ा बवाल होगा। बिना किसी प्रॉपरली कॉन्स्टिट्यूटेड सिलेक्शन कमेटी के उनको हम छेड़ नहीं रहे हैं, हमारी पूरी सहानुभूति है। आगे जिन योजनाओं में उनको एकोमोडेट किया जा सकता है वो एकोमोडेट करने की कोशिश भी करें, कर रहे हैं और करेंगे भी। लेकिन जिस तरह से चला है, मैं देख करके मुझे हैरानी होती है कि आखिर ये शासन चल कैसे रहा था। मैं किसी पर आरोप लगाने के लिए नहीं कह रहा हूँ, चीज़ें स्ट्रीमलाइन हो। मुझे लगता है कि देश में एक कल्चर श्रीमान नरेंद्र मोदी ने स्थापित किया, मैं कहूँ वर्क कल्चर। परियोजनाओं का शिलान्यास होता था, उद्घाटन 15-20 साल बाद होता था, बीच में कई कार्यक्रम होते थे। श्रीमान नरेंद्र मोदी ने एक व्यवस्था बनाई कि जिसका शिलान्यास हो उसके उद्घाटन की तारीख भी तय कर दी जाए। मैं समझता हूं उस प्रक्रिया को jammu kashmir में भी लागू करने की कोशिश मैं कर रहा हूं और मैं आपको भरोसा देता हूं कि ये प्रक्रिया पूरी तरह से शत प्रतिशत यहां लागू कर दी जाएगी। बिना टेंडर के काम हुए हैं, बिना अप्रूवल के काम हुए हैं। लोग आते हैं साहब 2014 का बकाया है, 2013 का बकाया। हम भैया मुझे जेल भेजोगे क्या आप? टेंडर है नहीं, अप्रूवल है नहीं, आप कह रहे हो कि पेमेंट करा दीजिए। तो अब एक व्यवस्था बनाई है, बीम सिस्टम यहाँ लागू कर दिया है। ऐसी कोई बिल, ऐसा कोई काम जिस जो अप्रूव्ड नहीं है, जिसका टेंडर नहीं है और जिसकी जियो टैगिंग नहीं है, वो ट्रेजरी बिल ही नहीं लेगी। अब इससे कई लोगों को कठिनाई पैदा हुई है, मैं समझ सकता हूँ, लेकिन अब इन कठिनाइयों को झेलने के लिए मैं तैयार हूँ। एक ट्रांसपेरेंट व्यवस्था हो, जनता के हित की बात हो, मैं समझता हूँ इसमें सभी लोग सहमत होंगे और इसमें सब लोग सहयोग करेंगे।
एक बात मैं भूल गया जो आप कह रहे थे रोजगार की, बैक टू विलेज जब कार्यक्रम शुरू किया था तो जो विजिटिंग ऑफिसर्स थे, हमने एक बात उनसे आग्रहपूर्वक कही थी कि जिस पंचायत में आप जाइए, दो यूथ आइडेंटिफाई करिए जो अपना कुछ करना चाहता है।
सर आपका
और jammu kashmir बैंक को यह निर्देश दिया गया था, यूथ आइडेंटिफाई करिए जो अपना कुछ करना चाहता है। और jammu kashmir बैंक को यह निर्देश दिया गया था कैसे नौजवानों को आप फाइनेंस उपलब्ध कराइए। मैंने हिसाब लगाया था कि बयालीस सौ नब्बे है तो नौ हज़ार दस दस हज़ार के आसपास नौजवानों को मिलेगा, लेकिन मुझे आपको बताते हुए प्रसन्नता है कि ये संख्या बीस हज़ार से ऊपर हो गई। दो लाख से लेकर के दस लाख रुपए तक लोगों ने ऋण लिए हैं और अपना काम कर रहे हैं।
आ, सर हमने naya savera नाम दिया है, रोशनी नहीं दिया हमने, कि रोशनी को लेकर काफ़ी विवाद रहे हैं। मैं आपसे जानना चाहता हूं कि क्या jammu kashmir की जनता जिस सवेरे का इंतजार कर रही थी वो सवेरा हो गया है या अभी उसमें थोड़ी रोशनी और डालनी बाकी है?
मैंने सूरज की किरणें लोगों ने देखनी शुरू की हैं, पूरा प्रकाश भी जल्दी देखेंगे।
आपके पास लंबा अनुभव है, आप केंद्र में मंत्री रहे हैं, सांसद रहे हैं, आप उस प्रदेश से आते हैं जहां पर सियासत में लोग इतने इन्वॉल्व होते हैं, वो देश की तरक्की के लिए कई कई प्रधानमंत्री दिए हैं और देश के प्रधानमंत्री भी उसी प्रदेश से आते हैं जहां से आप आते हैं। अभी आपने एक बड़ा फैसला किया कि पंद्रह दिन के अंदर पूरे jammu kashmir में तिरंगा जो सरकारी इमारतें हैं वहां फहराया जाएगा। इसको हम एक बदलाव का संकेत माने?
इसको इस तरह से देखना चाहिए कि भारत केवल जमीन का टुकड़ा नहीं है, ये एक जीता जागता राष्ट्रपुरुष है और ये हर भारतीय का कर्तव्य है। और ये देश की सर्वोच्च न्यायालय का आदेश भी है कि सरकारी भवनों पर भी तिरंगा लहरना चाहिए। और मुंबई की वो घटना आपको मालूम है कि एक निजी एक व्यक्ति ने जाकर के सुप्रीम कोर्ट में कहा कि साहब मैं अपने घर पर तिरंगा लहराना चाहता हूँ, इसके क्या नियम है बता दीजिए। तो ये तो मुझे लगता है कि देश के लिए गौरव की बात है और हर सरकारी भवन पर मैंने निर्देश दिया है और जो ये नहीं करेगा उसके खिलाफ कार्रवाई करेंगे।
एक और संकेत सीमा पार से मिले हैं कि लंबे समय बाद, चाहे वो पाकिस्तान के प्रधानमंत्री हों, चाहे पाकिस्तान की सेना के प्रमुख हों, वो कहते हैं कि पुराने मुद्दों को छोड़िए और आगे बढ़ने का वक्त आ गया है। बैक चैनल डिप्लोमेसी से भी बातचीत हो रही है। नियंत्रण रेखा पर सीज फायर वायोलेशन कम हुए हैं, सख्ती की वजह से, या कहें कि अब पाकिस्तान को यह समझ में आ गया है कि अब इस तरह से बात आगे बनेगी नहीं।
मैं दुआ करूंगा अल्लाह से कि पाकिस्तान को सद्बुद्धि आवे, क्योंकि उस देश के जो हालात हैं दुनिया से छिपे नहीं हैं और मुझे लगता है कि उनको अपने देश के नागरिकों की चिंता करनी चाहिए।
कोविड जिस तरह से फैल रहा है, कैसे वैक्सीन मिलेगी, कैसे इलाज होगा, इसकी चिंता करनी चाहिए। और भारत अब बहुत समर्थ देश है, दुनिया की चौथी सबसे मजबूत आर्मी हमारे पास है। तो मुझे लगता है कि ये मुगालता किसी को नहीं होना चाहिए। जब गलवान घाटी और बाकी स्थानों पर भारतीय फौज मुकाबला कर सकती है तो किसी का भी मुकाबला करने में हमारी सेना समर्थ है। मैं यही दुआ करूंगा कि उन लोगों को सद्बुद्धि आवे और जो खतरनाक खेल खेलते रहे हैं, मुझे लगता है कि आग लगाएंगे तो खुद जलेंगे, इसलिए उसको बंद करना चाहिए।
सर, एक जो सबसे बड़ा सवाल होता है वो ये होता है कि राज्य की जो राजनीतिक व्यवस्था है, लंबे समय बाद ऐसी स्थिति आई है कि जब आपने कहा कि त्रिस्तरीय पंचायत व्यवस्था है वो बहाल होने की तरफ बढ़ रही है, डिलिमिटेशन का भी काम चल रहा है, आगे आने वाले समय में लोग इंतजार करेंगे कि एक लोकतांत्रिक प्रक्रिया के तहत चुनाव भी हों। आपको क्या लगता है कि नींव रख दी गई है त्रिस्तरीय पंचायत व्यवस्था के हिसाब से कि आगे का रास्ता बन रहा है?
आप सही कह रहे हैं और जिस बात को लाल किले की प्राचीर से देश के प्रधानमंत्री ने राष्ट्र के संबोधन में कहा है, मुझे लगता है उस पर देश भरोसा करता है। और कई लोग हैं जो विधानसभा में रहे हैं या लोग संसद में रहे हैं, मुझे लगता है संसद में कही हुई कोई बात सरकार के लिए, मैं समझता हूं कि उससे बड़ा, बड़ा, बड़ा वादा कोई हो नहीं सकता है। देश के सम्माननीय गृह मंत्री ने पार्लियामेंट के फ्लोर पर कहा कि डिलिमिटेशन की प्रक्रिया खत्म होते ही विधानसभा के चुनाव कराए जाएंगे। एक बात समझने की है, कभी-कभी यहाँ गफलत पैदा हो जाती है। हमारे देश में संवैधानिक संस्थाएं हैं, चुनाव कौन कराएगा, कभी-कभी लोग समझते हैं कि ये एलजी करा देंगे <laughs> या सर, ये नहीं, चुनाव चुनाव आयोग कराएगा और चुनाव आयोग की देख रेख में ही डिलिमिटेशन का काम हो रहा है। कठिन काम है, जैसे पूरा होगा मैं आश्वस्त करना चाहता हूं कि विधानसभा के चुनाव होंगे और यहाँ सरकार काम करेगी, चुनी हुई सरकार काम करेगी।
एक मुद्दा काफी इस समय विपक्ष ने उठाया हुआ है कि पीडीपी चीफ जो है महबूबा मुफ्ती, उनका पासपोर्ट जो वेरिफिकेशन था, पुलिस ने कहा कि रिपोर्ट नेगेटिव है क्योंकि इनके खिलाफ कुछ ऐसे सबूत मिले हैं जो देश की गतिविधि, जो देश विरोधी गतिविधियों में शामिल लोगों के साथ इनका नाम आया है। लेकिन विरोधियों का कहना है कि वो कभी बीजेपी के साथ सरकार में भी रहे हैं या गठबंधन सरकार में रहे हैं, तो आज ऐसा क्या हो गया कि वो देश विरोधी हो गए या देश के लिए खतरा बन गए?
मुझे लगता है कि देश में जो संस्थाएं काम करती हैं उन्हें काम करने देना चाहिए। अगर सीआईडी ने रिपोर्ट लगाई है तो माननीय उच्च न्यायालय में महबूबा जी गई थी, वहां से कुछ फैसला आया है और उनके पास एक वैकल्पिक व्यवस्था है देश की सर्वोच्च न्यायालय में, वो शायद जाने का संकेत उन्होंने दिया है। तो न्यायालय पर हम सबको भरोसा है और मुझे लगता है कि जो न्यायालय करेगा आप सब लोग मानेंगे।
हालांकि ये मसला राज्य सरकार से या आपके महकमे से जुड़ा हुआ नहीं है, लेकिन विरोधियों का ये कहना है कि कभी ईडी के नाम पर, कभी इनकम टैक्स के नाम पर, कभी उनको सीबीआई के नाम पर, तो ये एक षड्यंत्र होता है विरोधियों के खिलाफ। तो और बीजेपी अक्सर विरोधियों को परेशान करती रहती है, इस पर आप कोई टिप्पणी करेंगे?
नहीं, मैं जरूर टिप्पणी देना चाहूँगा। ये मुझे लगता है कि देश में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनके खिलाफ ईडी सीबीआई क्यों नहीं काम कर लेती है। हम लोग भी विपक्ष की राजनीति में थे और सरकार तो बहुत कम दिन नहीं, उसके पहले बहुत सारे लोग थे, उनके खिलाफ क्यों नहीं ईडी सीबीआई ने कर लिया। मुझे लगता है कि इन संस्थाओं को स्वतंत्र रूप से काम कर दे, काम करने देना चाहिए। और अगर कोई कहता है कि राजनीतिक विद्वेष की भावना से किया जा रहा है तो मैं उसे पूरी तरह नकारता हूं। और एक प्रमाण कोई दे दे कि वो एकदम दूध के धुले हुए हैं तो मैं वचन देता हूं सार्वजनिक रूप से कि उनके विरुद्ध कुछ नहीं होगा।
आ, मैं एक प्रोजेक्ट की बात करना चाहता हूं आपके आवाम की बात। अक्सर ये कहा जाता था कि सरकारें बनी, सरकारों के पास बजट रहा, जैसे आपने कहा कि आबादी कम है और बजट इतना ज़्यादा है फिर भी नीचे तक पहुंच नहीं पाया, कारण रोशनी कहाँ हुई ये पता नहीं चल पा रहा है। लेकिन आवाम की बात से क्या वाकई उस अंतिम व्यक्ति तक आप पहुंच पाएंगे?
ये एक कोशिश है, अंतिम व्यक्ति तक हम पहुंच पाएंगे ऐसा दावा नहीं है, लेकिन मैं मानता हूं कि को, कोई भी पूर्णांक नहीं होता है। इस धरती पर हर आदमी को जीवन भर सीखना है। तो बहुत सारी चीज़ें मैं बातचीत करता हूं तो मुझे नई जानकारी मिलती है। 200 लोगों ने मुझे पत्र लिखा है, मेल किया है। मुझे लगता है कि पहली आवाम की बात के बाद ये संख्या और बढ़ेगी, तो लोग बताएंगे तो मुझे भी समझने में सुविधा होगी, मैं समझ पाऊंगा। मैं सब कुछ जानता हूं ऐसा दावा मैं नहीं कर सकता। और jammu kashmir के लिए तो पूर्णतया मैं नया हूं, तो इसलिए मैंने ये कोशिश की है कि सीधे लोगों तक पहुंचा जाए और वो माध्यम यही हो सकता है। तो लोगों की जब राय आएगी तो मुझे मेरी समझ भी बढ़ेगी, उस हिसाब से निर्णय लेने में मुझे सुविधा होगी, सहूलियत होगी।
सर, एक और बड़ा मसला है जो इंडस्ट्री से जुड़ा हुआ है कि यहाँ पर औद्योगिकरण जो है वो रफ्तार बिल्कुल धीमी है। जैसे आपके पास इतना लंबा अनुभव है केंद्र की राजनीति का, मंत्री के तौर पर काम करने का, आपके संपर्क भी हैं। ड्राई पोर्ट और कस्टम क्लियरेंस की आपने जो शुरुआत जो हुई है कि रा, राज्य से निर्यात का जो करीब पाँच हजार करोड़ रुपए का जो लक्ष्य है, आपको लगता है कि ये जो दो गतिविधियां अगर यहाँ बढ़ती हैं तो इससे इंडस्ट्री को एक बल मिलेगा?
ये एक तो नई इंडस्ट्रियल पॉलिसी आई है और उसमें लॉन्ग टर्म इंसेंटिव का प्रोविजन किया है अट्ठाईस हज़ार चार सौ करोड़ रुपए का। मूल बात मैं बताना चाहता हूं कि उसमें पच्चीस हज़ार करोड़ रुपया जो है वो जीएसटी का ही है। पहले भी बाकी राज्यों में इंसेंटिव दिए गए, लेकिन इंडस्ट्री नहीं आई, इंसेंटिव लेकर के लोग चले गए। इस बार हमने ऐसी व्यवस्था की है कि जब इंडस्ट्री चलेगी तभी जीएसटी रिटर्न फाइल करेंगे और तभी इंसेंटिव मिलेगा। तो मैं समझता हूं कि जिस तरह से रिस्पांस आ रहा है देश भर से, मैं पूरी तरह आश्वस्त हूं कि काफ़ी मात्रा में निवेश आने वाला है। ड्राई पोर्ट और ये स्टोरेज की जो बात है, एक बैठक प्रधानमंत्री जी ने की थी, उसमें उनसे मैंने अनुरोध किया था कि यहाँ ट्रांसपोर्टेशन की बड़ी दिक्कत है, कुछ टोपोग्राफी के कारण भी जम्मू श्रीनगर हाईवे जो बनी, लैंडस्लाइड के कारण एक बड़ा स्ट्रेच उसका खराब हो गया। अब जो डीपीआर बनी है वो एलिवेटेड रोड बननी है, तो उसमें टाइम लगेगा। रेलवे की कनेक्टिविटी भी एक साल में पूरी हो जाएगी। तो इस तरह मैंने जब ट्रांसपोर्टेशन या कनेक्टिविटी ठीक हो जाएगी, अब कार्गो भी शुरू होने जा रहा है। देर रात तक की फ्लाइटें भी श्रीनगर से शुरू हो गई। जम्मू एयरपोर्ट जब ठीक हो जाएगा तो यहाँ से भी देर रात की फ्लाइटें चलें, इसका प्रबंध हम कर रहे हैं। इंटरनेशनल फ्लाइट भी जम्मू और श्रीनगर से चले, क्योंकि ये आवश्यक है। इन इस दिशा में भी हम काम कर रहे हैं। और आपको मैं बताना चाहता हूँ, container corporation of India railway का एक पीएसयू है जो सांबा में उसने ज़मीन ली है और वो काम शुरू करने जा रहा है। दुबई पोर्ट डीपी वर्ल्ड के लोग भी हमारे संपर्क में हैं और वो भी यहाँ ड्राई पोर्ट बनाएंगे। कोल्ड चेन, कोल्ड स्टोरेज और ड्राई पोर्ट, ये jammu kashmir की मैं समझता हूँ कि नितांत आवश्यकता है, अपरिहार्य और अनिवार्य आवश्यकता है और निश्चित रूप से उसे करना है।
सर, दो बड़े सेक्टर, दो बड़े एरियाज ऐसे होते हैं जो राज्य की ग्रोथ को बढ़ाते हैं। एक तो खासतौर पर एजुकेशन सेक्टर की बात मैं करूं, दूसरा हेल्थ की बात करूं, तो एजुकेशन और हेल्थ में जितना बदलाव होना चाहिए था, जितना तरक्की होनी चाहिए थी, वो दिखती नहीं है। आपने इन आठ महीनों के दौरान क्या अनुभव किया कि ये क्षेत्र क्यों पिछड़ गए?
नहीं, मुझे लगता है कि आपकी बात से मैं सहमत नहीं हूँ। आप उत्तर प्रदेश से आते हैं, मैं भी वहीं से आता हूँ। उत्तर प्रदेश में सरकारी क्षेत्र में जो स्वास्थ्य की सुविधाएं हैं उससे बेहतर सुविधा jammu kashmir में। खास तौर से पिछले कुछ वर्षों में यहाँ सात नए मेडिकल कॉलेज आए, दो एम्स जम्मू और श्रीनगर, दो कैंसर इंस्टीट्यूट, बोन इंस्टीट्यूट, बच्चों की चिकित्सा के लिए अलग अस्पताल। तो इतना पीएमडीपी में देश के प्रधानमंत्री ने यहाँ इंस्टीट्यूशंस दिए हैं और मोटे तौर पर उसमें काफ़ी फंक्शनल हो गए हैं। और कोविड की तैयारी में मुझे लगता है कि जिला अस्पतालों में भी ऑक्सीजन प्लांट लगे, ये सारे टेंडर हो गए हैं, कई बन गए हैं, कई दो तीन महीने में पूरे हो जाएंगे। तो मैं मानता हूं कि स्वास्थ्य की सुविधाओं की दृष्टि से jammu kashmir काफ़ी बेहतर है। ये सच है कि प्राइवेट सेक्टर में बड़े हॉस्पिटल नहीं आए और अभी जो इंडस्ट्रियल पॉलिसी आई है या लैंड अलॉटमेंट की जो पॉलिसी हमने बनाई है, उसमें एक बात कही है कि मेडिसिटी और एडुसिटी, माने एक जगह अस्पताल भी हो, वहीं रेडियोलॉजी सेंटर भी हो, वहीं पैथोलॉजी भी हो, वहीं दुकानें भी हों दवा की, और एक जगह इंस्टीट्यूशंस बने, इस दिशा में हम काम करेंगे। और मैं उम्मीद करता हूं कि तीन चार बड़े अस्पताल जम्मू श्रीनगर में आ जाएं तो और बेहतर हो जाएगा। यहाँ के लोगों में जो विश्वास नहीं है, लोग पंजाब भागते हैं, बाकी जगह भागते हैं भागते हैं, मुझे लगता है कि वो ख़त्म हो जाएगा। यहाँ यहीं के लोग हैं, देश के बड़े बड़े डॉक्टर हैं, उनसे भी मैंने अनुरोध किया है कि भाई आइए अपनी ज़मीन पर भी कुछ करिए। नाम यहाँ के लोग जानते हैं, मैं उनका नाम नहीं लेना चाहता हूँ। तो मुझे लगता है कि स्वास्थ्य के क्षेत्र में यहाँ सुविधाएं ठीक हैं और उसको बजट भी हमने बढ़ाया है। एजुकेशन के फील्ड में सात यूनिवर्सिटी है यहाँ, नाम गिनाना जरूरी नहीं है। ये अकेला शहर है देश का जहाँ आईआईटी भी है, आईआईएम भी है, एम्स भी है और सेंट्रल यूनिवर्सिटी भी है। न दिल्ली में है, न मुंबई में है, न बेंगलोर में है, न कलकत्ता में है, न चेन्नई में है। तो ऐसा फॉर्चुनेट शहर तो कोई ही नहीं है। तो यहाँ आईआईटी, आईआईएम यूनिवर्सिटी, दो दो सेंट्रल यूनिवर्सिटी यहाँ खुल गई है। और मुझे लगता है कि यहाँ की जो कश्मीर और जम्मू यूनिवर्सिटी है, बड़ी पुरानी यूनिवर्सिटी है और देश को बहुत शिक्षाविद इन लोगों ने दिए हैं। कुछ नई यूनिवर्सिटियाँ बनी हैं, उनमें भी अच्छा काम हो रहा है और न्यू एजुकेशन पॉलिसी को इम्प्लीमेंट करने के लिए टास्क फोर्स बनी है। बड़े काबिल कुलपति हमारे यहाँ हैं और मैं आश्वस्त हूँ कि नई शिक्षा नीति को पूरी तरह से ज़मीन पर लागू करने में उनके नेतृत्व में हम सफल होंगे। स्कूली शिक्षा का जहाँ तक सवाल है, मैं कहना चाहता हूँ कि उसमें वोकेशनल कोर्सेज पर जो बल दिया गया है, 670 स्कूलों में वोकेशनल लैब बना दी गई है। और अगर मैं देखूं इनरोलमेंट की, तो पिछले साल इकसठ हज़ार लोग बच्चों का इनरोलमेंट हुआ था, इस बार एक लाख पंद्रह हज़ार बच्चों का इनरोलमेंट हुआ है। तो इसका अर्थ ये होता है कि सरकारी विद्यालयों में अब बच्चों की संख्या बढ़ने लगी है। इसका मतलब कि उस दिशा में भी अच्छा काम प्रारंभ हो गया है और हम कोशिश करेंगे कि स्कूली शिक्षा हो, तकनीकी शिक्षा हो या उच्च शिक्षा हो, इसमें आमूलचूल बदलाव यहाँ हो और नौजवानों को, विद्यार्थियों को पूरा अवसर मिले।
आ, सर, एक जो सबसे खास जो पहचान है कश्मीर को लेकर के है केसर, जिसको जीआई टैग भी मिला है। एक्सपोर्ट के मामले में कई मुल्कों से टक्कर मिलती है, चाहे वो ईरान हो चाहे बाकी। तो आपको क्या लगता है कि ये एक राज्य के विकास के लिहाज से बड़ी बात हो सकती है कि ज़्यादा से ज़्यादा हम एक्सपोर्ट कर पाएँ इस क्वालिटी को?
देखिए, केसर की बात भी मैं करता हूँ, कुछ और बात करता हूँ उसके साथ भी। ये सच है कि ईरान का जो केसर है कश्मीर के केसर से उसका कोई मुकाबला नहीं है, लेकिन दुनिया के बाजार में ईरान का केसर भी कश्मीर के केसर के भाव से ही बिकता था और वो कहते थे कि ये हम ये भी कश्मीर का केसर है। जीआई टैगिंग हो जाने के बाद मैं आपको बताना चाहता हूं कि अब ये अंतर स्पष्ट हो गया है पूरी दुनिया को और 40 एक्सपोर्ट्स एक्सपोर्टर्स के साथ अभी किसी दिन ऑनलाइन वार्ता हुई थी, तो कश्मीर के केसर की कीमत ईरान के केसर से अब ज़्यादा हो गई। और ये जीआई टैगिंग केवल केसर तक सीमित नहीं रहने वाली है, और भी हमारे जम्मू और कश्मीर में जो हार्टिकल्चर प्रोडक्ट्स हैं उन पर भी हम काम कर रहे हैं और उनकी भी जीआई टैगिंग कराएंगे। मुझे लगता है कि जैसे एप्पल का उत्पादन हमारा जो होता है, अब हाई डेंसिटी एप्पल की ओर अगर हम जाते हैं तो आने वाले चार साल में चार गुना एप्पल हम पैदा कर सकते हैं। वॉलनट की पैदावार हम चार गुनी बढ़ा सकते हैं। लेकिन किन्हीं कारणों से कभी 50 हेक्टेयर, कभी 60 हेक्टेयर, इसी का प्लान बनता था। इस बार हमने 5500 हेक्टेयर का प्लान बनाया है ये हॉर्टिकल्चर में हाई डेंसिटी प्लांटेशन के लिए। और मैं कहना चाहता हूं कि चार साल में ये 5500 हेक्टेयर लगा दिया जाएगा। दूसरी बात, लैंड लॉज को लेकर के यहाँ बड़ा उबाल था लोगों में। मैं इस सभागार में कहना चाहता हूं कि हाई डेंसिटी प्लांटेशन से जम्मू वंचित था। ये शायद जम्मू के लोग नहीं जानते होंगे या कई लोग जानते भी होंगे तो नहीं बोलते होंगे। मैं, मैं ये कहना चाहता हूं कि हाई डेंसिटी प्लांटेशन से जम्मू का पूरा एरिया वंचित था। उस कानून को हमने बदल दिया है कि भाई कहीं भी आप हाई डेंसिटी प्लांटेशन कर सकते हैं। दूसरा एक कानून था कि चार कैनाल से कम जमीन है अगर किसी किसान की तो वो भी हाई डेंसिटी प्लांटेशन नहीं, उसको भी खत्म कर दिया कि भाई एक कैनाल वाले को तो ज़्यादा जरूरत है, बड़े जमींदार को क्या <laughs> जरूरत है, उसको तो पैसा आ ही रहा है, लेकिन एक कैनाल जिसके पास है उसकी आमदनी बढ़े, ये आवश्यक है। तो इन संशोधनों के कारण मैं समझता हूं कि आने वाले दिनों में ठीक प्रगति मुझे लगती है। और जम्मू एरिया के भी मैं कह सकता हूं कि किसान बहुत रुचि ले रहे हैं एग्जॉटिक वेजिटेबल में, हॉर्टिकल्चर प्रोडक्ट्स में, और दूध पर काफ़ी जोर दे रहे हैं हम लोग। अभी एक लाख लीटर दूध अमूल प्रोक्योर करता है। मैं आपको कहना चाहता हूं कि तीन साल बाद ये समितियां काफ़ी बन गई हैं, उन समितियों की संख्या तीन साल में चार गुनी होगी और पाँच लाख लीटर दूध प्रतिदिन jammu kashmir का प्रोक्योर अमूल करेगी। ये योजना हमने बनाई है और ये तीन साल में धरातल पर उतर जाएगी।
सर, एक मसला कश्मीरी पंडितों के पुनर्वास का भी है, रोजगार का भी है उनको, तो अभी किस स्टेज में हम माने, क्योंकि बहुत उम्मीदें हैं उनको कि अब स्थितियां सामान्य होंगी तो हम अपने घरों को लौट पाएंगे, जो बसना चाहते हैं वो बस जाएं और बाकी जिनको रोजगार की अपेक्षा है वो रोजगार के लिए इंतजार करेंगे।
ये दो बात मुझे कहनी है, रोजगार, आवास और पुनर्वास, ये एक दूसरे से लिंक्ड है। कभी-कभी कंफ्यूजन हो जाता है। भारत सरकार ने 6000 नौकरी और 6000 घर उन लोगों के लिए पहले घोषित किया था। किन्हीं परिस्थितियों में कोई न कोई कारण बता करके ये नौकरियां उनको नहीं मिल पाती थी पूरी। आज मैं ये कहना चाहता हूं कि एक सौ सड़सठ, वन सिक्सटी सेवन पोस्ट को छोड़ करके बाकी सभी सर्विस सिलेक्शन बोर्ड को भेज दी गई हैं और जून तक ये सारे पद भर दिए जाएंगे। बत्तीस सौ पैंसठ मकानों के टेंडर हो गए हैं, 600 कुछ बने हैं, जो रेस्ट है उनके टेंडर तीन महीने में हो जाएंगे। तो मैंने एक लक्ष्य तय किया है कि जून तक एक सौ सड़सठ छोड़ करके सारी पद भर दिए जाएंगे और दो साल में 6000 मकान बना करके उनको बसा दिया जाएगा। एक नई बात सामने आई। वैली में भी जो लोग हैं वो खुद ये कोशिश कर रहे हैं कि कश्मीरी पंडिता में किसी कारण से वो निकल गए थे, वहाँ में हमारे साथ रहें, और ऐसी संख्या काफ़ी ज़्यादा है। मुझसे लोग मिलते हैं और कहते हैं कि साहब हम लोग भी इसमें पहल करेंगे और जो हमको कहना होगा वो हम भी कहेंगे और करेंगे। तो ये एक अच्छा वातावरण बन रहा है। कुछ ताकतें हैं जो कुछ न कुछ हर जगह ऐसे लोग होते हैं, लेकिन वैली के सामान्य आदमी के मन में भी कश्मीरी पंडितों के लिए प्रेम है और वो चाहते हैं कि फिर से वही स्थिति बहाल हो। दोनों भाई भाई साथ साथ रहते थे, प्रेम और मोहब्बत से रहते थे। मैं समझता हूं कि यह परस्पर प्रेम इस बहाली में ज़्यादा सहायक होगा।
सर, डीडीसी के इलेक्शन बिना किसी खून खराबे के हुए एक सफलता मानी गई। हाल के दिनों में दो पार्षदों की हत्या जिस तरह से की गई है, तो फिर लगता है कि जो आतंकवादी हैं या जो ऐसी ताकतें हैं जो स्थिरता नहीं चाहती हैं, वो फिर चुनौती देने की कोशिश कर रही हैं।
ये कोशिश हुई है, आगे भी होगी। इसमें सतर्कता कितनी और चुस्ती कितनी रखी जाती है, अब वो सार्वजनिक रूप से मैं नहीं कह सकता हूँ उस बात को, लेकिन वो मेरे संज्ञान में है और प्रभावी कार्रवाई उस पर की जाएगी।
सर, एक और जो पूरी दुनिया को, पूरे देश को जो सब कुछ jammu kashmir लुभाता है, लोग फिल्मों की शूटिंग करने आते हैं, कलाकार आते हैं, प्रोड्यूसर्स आते हैं। हाल के दिनों में आपकी कुछ इस तरह के प्रोड्यूसर्स से भी मुलाकात हुई थी। क्या लगता है कि वादियों में वो रौनक फिर से लौट सकती है?
आज आज दोपहर में कुलपति जी बैठे हैं जम्मू विश्वविद्यालय के, जुबिन नौटियाल का नाम आपने सुना होगा। कश्मीर घाटी में ही रह करके उन्होंने गाना गाया है, तो आज उसका एल्बम हमने लॉन्च किया है और वहाँ विस्तार से मैंने वो बात बताई। कई नामी गिरामी जो बॉलीवुड के फिल्म निर्माता हैं, अभी पिछले दिनों वो हो करके गए हैं वैली से, और मुझे लगता है कि 60 के दशक या 80 के दशक में जिस तरह हिंदुस्तानी फिल्मों में सबसे ज़्यादा दृश्य jammu kashmir का दिखाई पड़ता था, वो दौर अब शुरू हो रहा है। तो अब एक बार लोग कहते थे कि ये फेवरेट डेस्टिनेशन था, मुझे लगता है कि अब ये फेवरेट डेस्टिनेशन है, ऐसा भाव लोगों फिल्म जगत में पैदा हुआ है।
सर, एक और बड़ी चुनौती प्रशासन के सामने होती है, आपकी व्यवस्था जो है वो अमरनाथ यात्रा को लेकर जून में शुरू होने वाली छप्पन दिन चलेगी। कितनी बड़ी चुनौती आप इसको मानते हैं?
ये सच है कि अमरनाथ यात्रा सकुशल हो इसके प्रयत्न कर रहे हैं, लेकिन मुझे इस बात का बड़ा दुख है कि अमरनाथ यात्रा के लिए जिस तरह का इंतजाम होना चाहिए था यहाँ नहीं है। पूरे रास्ते में जिस तरह माने पूरे देश में लोग सोचते हैं कि वहाँ बड़ी तकलीफ होगी, मैं समझता हूँ कि आज के वैज्ञानिक युग में अगर आदमी चाहे तो इस यात्रा में किसी को कोई तकलीफ नहीं होगी। अब इस साल तो सब कुछ नहीं हो पाएगा। अभी रामबन में एक जगह हमने देखी, अभी वही मीटिंग करके मैं आया हूँ। कम से कम तीन हज़ार, चार हज़ार लोग अगर बारिश होती है तो आराम से रह सकें, ऐसा भवन वहाँ दो महीने में फ्रेम्ड स्ट्रक्चर हम बनाने जा रहे हैं। जम्मू में भी अमरनाथ श्राइन बोर्ड का कार्यालय और चार हजार लोगों के रहने का इंतजाम अमरनाथ श्राइन बोर्ड का हो, ये काम हम अगले साल तक पूरा करेंगे। और रास्ते भर इस तरह की अच्छी सुविधाएं यात्रियों के लिए मिले, ये दो साल में निश्चित रूप से मुझे पूरा करना है, ताकि देश के कोने कोने से लोग आएं तो उन्हें तकलीफ न हो, अच्छा भाव लेकर के जाएं। और ये ऐसी यात्रा है जिसमें हिंदू मुसलमान दोनों मिल करके इस यात्रा को बढ़ाते रहे हैं। कल मैंने भेजा था हरिद्वार में संतों से मिलने के लिए और उनसे भी मैंने व्यक्तिगत रूप से निवेदन किया है कि आप सब लोग पूरे देश से आइए। इस यात्रा का जिस दिन शुभारंभ हो, मैं कोशिश करूंगा कि देश भर के धर्माचार्य यहाँ से यात्रा को शुरू करावें।
सर, आखिरी मेरे दो छोटे-छोटे सवाल हैं। एक तो दरबार का जो मूव, मूव होता है, दरबार बड़े लाव लश्कर होता है, तो आप कुछ कोशिश कर रहे हैं कि इसको कुछ जनता का जो धन है वो बचे।
देखिए, अब आप ऐसे ही सवाल उठा रहे हैं, मैं छे, आप छेड़ना चाहते हैं, मैं उसमें फंसने वाला नहीं हूं। एक बात मैं कहना चाहता हूं कि 200 ट्रक फाइल जम्मू से श्रीनगर जाती है और श्रीनगर से जम्मू आती है, और उसमें कभी-कभी किसी गरीब आदमी की फाइल गायब हो जाती है। तो एक काम हमने किया है कि ये ऑफिस 15 अप्रैल से पूरी तरह सेक्रेटेरिएट में अब कोई फाइल नहीं आएगी, और मैंने कह दिया कि मेरे पास 15 अप्रैल के बाद मैं कोई फाइल नहीं लूंगा, तो इसलिए अभी यह ऑफिस पूरी तरह से हो जाएगा। डायरेक्टरेट, पुलिस हेडक्वार्टर, ये भी यानी स्कैनिंग का काम खत्म हो गया है, इसे भी ई ऑफिस में बदलना है। इस बार मैं उम्मीद करता हूं कि जब श्रीनगर हम लोग मूव करेंगे तो 40 ट्रक में काम हो जाएगा, और अगली बार जब श्रीनगर से जम्मू आएंगे तो कोई ट्रक नहीं आएगा, इसका इंतजाम हम जरूर कर देंगे।
दिल्ली कटरा हाईवे को एक बड़ा माना जाता है कि ये विकास के लिए बड़ा एक्सप्रेसवे होगा, तो अभी मार्च में शुरुआत होने की संभावना थी या कुछ लेट हुआ है, कुछ आपको लगता है कि इस पर थोड़ा गति आएगी?
देखिए, एक बात समझिए कि कोविड ने पूरे दुनिया की रफ्तार रोकी थी, देश की भी रोकी थी, jammu kashmir की भी रोकी थी, लेकिन पिछले छः महीनों में मैं कह सकता हूं कि पूरी गति से काम हो रहे हैं और हाईवे का काम भी सक्षम मंत्री हैं भारत सरकार के श्री नितिन गडकरी जी, और मुझे लगता है कि जितने इनोवेटिव आइडियाज़ उनके पास हैं वो काम समय से होगा। पिछले दिनों बैठक में उन्होंने मुझे बताया था ये बात, और मैं आश्वस्त हूं कि वो समय से काम करा लिए जाएंगे।
आखिरी सवाल, उत्तर प्रदेश से आप आते हैं, केंद्र की राजनीति आपने की है, और उत्तर प्रदेश या केंद्र से रहकर जब आप jammu kashmir को देखते थे एक अलग नज़रिया होता था, और आज अब आप यहाँ के लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं, तो कैसा लगता है कि आप कुछ नज़रिया बदला है?
नहीं, मैं पूरी तरह से 24 कैरेट jammu kashmir का हो गया हूं, और जब तक मैं हूं jammu kashmir का ही सोचूंगा।
मेरा सवाल सर ये है कि लोगों का नज़रिया अलग होता है। जब आप अंदर से देख रहे हैं jammu kashmir को, आप गांव के लोगों से जाके मिलते हैं, आप पंचायतों के लोगों से मिलते हैं, डीडीसी वालों से मिलते हैं, तो अब लगता है कि jammu kashmir के बारे में जो परसेप्शन बनाया जाता था कि ऐसा है jammu kashmir, तो आपका परसेप्शन बदला है jammu kashmir को लेकर?
मैं परसेप्शन किसी के कहने से नहीं बनाता हूँ, अपने अनुभव के आधार पर बनाता हूँ। लोगों से मिलता हूँ, उस आधार पर जो बात मुझे समझ में आती है वैसी धारणा मैं बनाता हूँ। मैं कह सकता हूँ कि jammu kashmir के रहने में जो लोग रहते हैं वो बहुत अच्छे हैं और वास्तव में वो चाहते हैं कि jammu kashmir में विकास तेज गति से हो, ट्रांसपेरेंट और गुड गवर्नेंस यहाँ चले। यहाँ ये jammu kashmir के लोगों की इच्छा है और मैं ईश्वर से प्रार्थना करता हूँ माँ वैष्णो <laughs> देवी से
तो, अ, मैं बहुत धन्यवाद जी।
कि उनकी इच्छा को मैं पूरी कर सकूं।
देश का सबसे भरोसेमंद न्यूज पोर्टल www.ZeeUPUK.com। देश प्रदेश की बड़ी खबरें, राजनीति, क्राइम के साथ आपके गांव और कस्बे का पूरा हाल, सेहत और करियर की तमाम जानकारी, दिन भर ताजा तरीन खबरें, कभी भी कहीं भी। तो आज ही लॉग ऑन करें www.ZeeUPUK.com।